नमस्कार दोस्तों, welcome direction study point, मैं हूं saurabh_shukla। दोस्तों कल हमने आपको रात में बताया था कि जो bihar_daroga मुख्य परीक्षा का जो रिजल्ट है और बिहार जो ई एस आई का जो रिजल्ट है वो दोस्तों जारी कर दिया गया है। लेकिन अभी भी काफ़ी परेशानी है कि जो, अ, bpssc का ऑफिशियल जो वेबसाइट है वहाँ पर अभी जो है रिजल्ट अपलोड नहीं किया है। तो दोस्तों इसके लिए आपको बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आज दोस्तों जो किसी भी समय पर जो है आपका ऑफिशियल वेबसाइट पर जो है आपका रिजल्ट अपलोड कर दिया जाएगा। इसके अलावा जो bihar_daroga मुख्य परीक्षा है इसका cut off यानी जो मेंस एग्जाम हुआ था इसका cut off और जो बिहार ई एस आई का cut off था वो जारी कर दिया गया है। हमने कल रात में आपको ई एस आई का cut off दोस्तों पूरा, अ, विस्तार से दिखाया था और इस वीडियो में जो है हम आपको जो bihar_daroga mains एग्जाम था इसका जो पूरा cut off के साथ साथ कितने लोग पास हुए, कितने लोग फेल हुए हैं, कितने लोगों ने एग्जाम नहीं दिया है, इसके अलावा आपका कैटेगरी वाइज और मेल फीमेल में क्या cut off रहा है, पूरी बात इस वीडियो में जानने वाले हैं। इस पहले, इससे पहले देखिए कि प्रभात खबर पटना में ये खबर छापा गया है कि दरोगा भर्ती मुख्य परीक्षा जो है में पंद्रह हज़ार दो सौ इकतीस जो है भर्ती सफल हुए हैं। तो ये खबर बिल्कुल पक्की है, बिल्कुल इसमें जो है अब कोई भी कन्फ्यूजन नहीं है। लिखा हुआ है कि बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग ने शुक्रवार को पुलिस सब इंस्पेक्टर, सार्जेंट, सहायक अधीक्षक, कारा सहित अन्य पदों पर ली गई मुख्य परीक्षा का परिणाम जारी कर दिया। करीब ढाई हजार दरोगा व अन्य समकक्ष पदों पर होने वाली नियुक्तियों के लिए जो है पंद्रह हज़ार दो सौ इकतीस अभ्यर्थियों को सफलता मिली है। इनमें नौ हज़ार नौ सौ चौबीस पुरुष और पाँच हज़ार तीन सौ सात महिलाएं अभ्यर्थी हैं, जबकि उनतीस हज़ार चार सौ सड़सठ अभ्यर्थी जो है असफल रहे हैं। इसके साथ ही सहायक कारा अधीक्षक, अ, भूतपूर्व सैनिक की क-, की जो है कोटे में चार सौ तेईस अभ्यर्थियों का चयन किया गया है। अगले चरण में इनके जो है प्रमाण पत्रों का सत्यापन करा जाएगा। आयोग के अनुसार, अ, उनको अलग से सूचना भेजी जाएगी। वहीं मुख्य परीक्षा में जो है पंद्रह हज़ार दो सौ इकतीस अभ्यर्थियों को जो है शारीरिक दक्षता परीक्षा में जो है शामिल जो है होना होगा और शारीरिक दक्षता परीक्षा जो है मार्च से अप्रैल के बीच में जो है संभावित है। इसके अलावा देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है कि आपका जो है इसके लिए जो है आपका प-, शारीरिक दक्षता परीक्षा जो है अनिवार्य होगा। मार्च से अप्रैल के बीच में जो है संभावित रूप से इनकी शारीरिक दक्षता परीक्षा जो है हो जाएगी। तो यानी कि मार्च से अप्रैल के बीच में जो आपका पीईटी जो है ये होने वाला है। इसके बाद अगर हम बात करें कि जो इन्फोर्समेंट आप का सब इंस्पेक्टर था तो लिखा हुआ है कि परिवहन विभाग के इन्फोर्समेंट दरोगा पीटी का परिणाम जारी हो गया है। परिवहन विभाग के इन्फोर्समेंट सब इंस्पेक्टर के लिए ली गई लिखित प्रारंभिक परीक्षा का भी जो है परिणाम घोषित किया गया है और इसमें जो है चार हज़ार पाँच सौ निन्यानवे अभ्यर्थियों को सफलता मिली है। इनमें से दो हज़ार नौ सौ पचहत्तर पुरुष और सोलह सौ चौबीस महिला अभ्यर्थी शामिल हैं। वहीं पर एक लाख सात हज़ार पाँच सौ अट्ठावन अभ्यर्थी जो है लिखित प्रारंभिक परीक्षा में असफल रहे हैं। अब चयनित चार हज़ार पाँच सौ निन्यानवे अभ्यर्थियों की मुख्य लिखित परीक्षा होगी। अभ्यर्थियों की विस्तृत जानकारी जो है आपकी वेबसाइट पर दी गई है। देखिए अभी आपकी वेबसाइट पर अपडेट नहीं हो पाया है, लेकिन जल्द ही जो है अपडेट हो जाएगा। अब देखिए सबसे पहले हम देखते हैं जो बिहार, अ, दरोगा का मुख्य परीक्षा का दोस्तों जो आपका cut off वगैरह क्या होने वाला है, पूरा दोस्तों ये जारी कर दिया गया विस्तार से। जो आपका जो मेंस रिजल्ट जो, जो था एक दो हज़ार उन्नीस विज्ञापन संख्या था तो ये जारी कर दिया गया है। और इसके अलावा अगर, आ, हमने आपको ई एस आई का भी दिखा दिया था तो उसके बारे में भी हम दोबारा देख लेंगे। तो देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है कि पुलिस अवर निरीक्षक यानी कि पुलिस सब इंस्पेक्टर, प्रारक्ष अवर निरीक्षक परिचारी यानी कि सर्जेंट, सहायक अधीक्षक कारा यानी कि सीधी भर्ती, असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट जेल एवं सहायक अधीक्षक कारा भूतपूर्व सैनिक के पद की रिक्तियों के विरुद्ध आयोजित की गई संयुक्त मुख्य लिखित प्रतियोगिता परीक्षा का जो है परीक्षा फल यहाँ पर दिया गया है। यहाँ पर जो है छात्रों का नाम वाला अभी नहीं वो अपलोड हो पाया है ऑफिशियल वेबसाइट पर, लेकिन लिस्ट जो है जारी हो गई। देखिए, बिहार सरकार गृह के शाखा के अंतर्गत 2019 में पुलिस अवर निरीक्षक प्रारक्ष अवर निरीक्षक के पद पर जो है, सहायक अधीक्षक आदि के पद पर जो है के रिक्त पदों पर संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा के आधार पर नियुक्ति हेतु विज्ञापन संख्या एक दो हज़ार उन्नीस दिनांक इक्कीस आठ दो हज़ार उन्नीस को प्रकाशित किया गया था। प्रारंभिक परीक्षा में पचास हज़ार बहत्तर अभ्यर्थियों का चयन मुख्य परीक्षा के लिए किया गया था। दिनांक उनतीस ग्यारह दो हज़ार बीस यानी कि उनतीस नवंबर दो हज़ार बीस रविवार को कुल पचास हज़ार बहत्तर अभ्यर्थियों की संयुक्त मुख्य प्रतियोगिता परीक्षा दो पालियों में आयोजित की गई थी। मुख्य परीक्षा में सफल अभ्यर्थियों का परीक्षा फल जो है निम्न रूपेण प्रकाशित किया जा रहा है। तो ये मेंस एग्जाम का आपका जो है रिजल्ट है। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, शिफ्ट वन की अगर हम यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि टोटल कॉल यानी कि टोटल कितने लोग ने यानी कि कितने लोगों को बुलाया गया था, एडमिट कार्ड जारी किया गया था, तो पचास हज़ार बहत्तर लोगों का जो इसमें एडमिट कार्ड जारी किया गया था। और टोटल एब्सेंट कितने रहे थे इसमें से, तो दो हज़ार उन्यासी लोग जो है इसमें से एब्सेंट रहे थे। Not present in shift दो यानी कि शिफ्ट दो में पाँच लोग प्रेजेंट नहीं रहे थे और not present in shift two D Q F I R लिखा है तो एक लोग यहाँ से हो जाएंगे। तो यहाँ पे आप देख लीजिए कि टोटल प्रेजेंट कितने थे फर्स्ट शिफ्ट एक और दो को मिलाकर, तो सैंतालीस हज़ार नौ सौ सतासी लोग जो है शिफ्ट वन और टू मिलाकर जो है प्रेजेंट रहे थे। अगर हम यहाँ पर शिफ्ट टू की बात करें तो कुल पचास हज़ार बहत्तर वही जो आपका सिस्टम था तो उसमें कुछ अंतर नहीं होगा। तो सैंतालीस हज़ार नौ सौ सतासी जो लोग थे ये इन्होंने परीक्षा दिया है, प्रेजेंट की बात हो रही है। अब देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ कि शिफ्ट वन में कैंडिडेट्स किसको डिस्क्वालीफाई कर दिया गया है डेटा विद रीजन, तो रॉन्ग रोल नंबर के आधार पर तीन सौ उनहत्तर लोगों को डिस्क्वालीफाई किया गया है। रॉन्ग क्यूबी नंबर यानी कि जो इसके आधार पर दो सौ नवासी लोगों को डिस्क्वालीफाई किया गया है। नो हिंदी राइटिंग, इसके साथ साथ देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि किसके किसके कारण जो है इनको जो है no sign in attendance sheet यानी कि अटेंडेंस सीट में साइन नहीं होने के कारण पाँच लोगों को डिस्क्वालीफाई किया गया है। और ओ एम आर सीट पर जो है साइन नहीं होने के कारण जो है पच्चीस लोगों को डिस्क्वालीफाई किया। इस प्रकार से कुल मिलाकर सात सौ तेरह लोगों को जो है डिस्क्वालीफाई किया गया है। आगे है ये वहीं आपका जो है शिफ्ट टू में भी इसी प्रकार से दिया हुआ है, तो आप इसको पढ़ लेंगे कितने लोगों को। तो सब मिला के आठ सौ सत्रह लोगों को जो है सेकंड शिफ्ट में डिस्क्वालीफाई किया गया विभिन्न कारणों से। अब देखिए यहाँ पर हम बात करें कि डिस्क्वालीफाई वाला ही आपका हो जाएगा टोटल मिला के कुल मिलाकर चौदह सौ बयासी लोगों को डिस्क्वालीफाई किया गया है। तो यहाँ पर अब अगर हम आगे देखें कि पास जिसका भी तीस परसेंट से ऊपर रहा है उसको जो है पास मान लिया गया है। तो नंबर ऑफ कैंडिडेट्स पास कितने हुए हैं जिसका भी तीस परसेंट से ऊपर आया होगा, यानी कि छियालीस हज़ार छः सौ तिरपन लोगों को जो है इसमें छियालीस हज़ार छः सौ छियालीस हज़ार तीन सौ अट्ठावन लोगों को जो है इसमें पास जो है घोषित किया गया है। और जिसका तीस परसेंट से कम रहा उसे फेल घोषित किया गया, यानी कि एक सौ सैंतालीस लोग जो है इसमें फेल हुए हैं। तो टोटल पास कितने लोग हुए हैं, छियालीस हज़ार पाँच सौ पाँच लोग जो है पास हुए हैं। इसमें से जो है आगे अगर हम देखें तो इसमें लिखा हुआ है कि अगर हम सेकेंड शिफ्ट की बात करें तो यहाँ पे जनरल स्टडीज़ की पेपर की बात हो रही है तो तीस परसेंट से ज़्यादा आया है पैंतालीस हज़ार एक सौ इक्यावन लोगों का और फेल हुए हैं बारह सौ सात, यानी कुल पास हुए हैं छियालीस हज़ार तीन सौ, यानी कि टोटल इस मिला के हो जाएंगे तो छियालीस हज़ार तीन सौ अट्ठावन। अब देखिए यहाँ पर हम देखते हैं कि वैकेंसी सब कितनी कितनी वैकेंसी आपकी थी। तो जनरल में कुल मिलाकर आठ सौ पच्चीस वैकेंसी थी टोटल और महिलाओं के लिए दो सौ नवासी, ई डब्ल्यू एस में दो सौ सात, महिलाओं के लिए बासठ, बी सी में दो सौ अड़तालीस, महिलाओं के लिए बयासी, ई बी सी में दो सौ तीन सौ उनहत्तर, महिलाओं के लिए एक सौ उनतीस, एस सी में तीन सौ तीस, महिलाओं के लिए एक सौ चौबीस, एस टी में इक्कीस है, महिलाओं के लिए सात है यहाँ पे, बी सी वुमेन के लिए है तीन परसेंट आरक्षण तो बासठ सीटें यहाँ पर है और टोटल मिलाकर जो है दो हज़ार बासठ यहाँ पे हो जाएंगे और महिलाओं के लिए छः सौ तिरानवे जो है हो जाएंगे। इसके अलावा इकतालीस पोस्ट जो है फ्रीडम फाइटर के लिए जो है यहाँ पर रिजर्व जो है रखा गया है। इसके बाद अगर हम cut off वगैरह पूरा देखें यहाँ पर विस्तार से पूरा आपको एक चीज़ मिल जाएगा। तो पुलिस सर्जेंट के में कितने वैकेंसी थे, पुलिस सर्जेंट का अगर हम बात करें तो जनरल में अस्सी, महिलाओं में अट्ठाईस, ई डब्ल्यू एस में बाईस, महिलाओं में छः, बी सी में छब्बीस, महिलाओं में नौ, ई बी सी के लिए चालीस टोटल, महिलाओं के लिए चौदह यहाँ पे दिया है, एस सी में अड़तीस, महिलाओं के लिए तेरह, एस टी में तीन और महिलाओं के लिए एक। इसी प्रकार से बी सी वुमेन के लिए तीन परसेंट यानी कि छः सीटें और टोटल मिला के दो सौ पंद्रह यहाँ पर हो जाएगा और महिलाओं के लिए इकहत्तर। चार पोस्ट यहाँ भी फ्रीडम फाइटर के लिए जो है रिजर्व है। इसी प्रकार से अगर हम असिस्टेंट सुपरिंटेंडेंट जेल दिया तो यहाँ पर कुल मिलाकर जो है आपके हो जाएंगे एक सौ पच्चीस और इकतालीस महिलाओं के लिए, तीन इसमें भी पोस्ट जो है फ्रीडम फाइटर के लिए रिजर्व है। तो इस प्रकार से आप इसको स्क्रीनशॉट लेके देख लीजिएगा। यहाँ पे क्या दिया हुआ है कि असिस्टेंट सुपरिंटेंडेंट जेल में जो है कुल मिलाकर आपके बयालीस यहाँ पर टोटल है और तेरह जो है पद महिलाओं के लिए यहाँ पर है। अगर हम आगे अब देखिए यहाँ पे दिया हुआ है कि data of selected candidates wards of freedom fighter, तो फ्रीडम फाइटर से कितने लोगों का सिलेक्शन हुआ है, तो जनरल में जो है पचासी लोगों का सिलेक्शन हुआ है, महिलाओं में नौ यानी कुल मिलाकर चौरानवे, ई डब्ल्यू एस में पैंसठ मेल, तीन फीमेल कुल मिला के अड़सठ, बी सी में इक्यासी मेल, चार फीमेल मिला के पचासी हो जाएगा, ई बी सी में अड़तीस मेल, एक फीमेल मिला के आपका उनतालीस हो जाएगा, एस सी में दो मेल एक फीमेल मिला के तीन हो जाएंगे और टोटल मिला के दो सौ इकहत्तर मेल अठारह फीमेल जो है यहाँ पर इनका सिलेक्शन इस बार हुआ है। Data of all selected candidates, अगर हम कुल सिलेक्टेड कैंडिडेट की बात करें तो देखिए जनरल में जो है मेल में चार हज़ार एक सौ इकतीस और फीमेल में दो हज़ार बारह को मिलाकर छः हज़ार एक सौ तिरालीस लोगों की इसमें सिलेक्शन हुआ है। ई डब्ल्यू एस में अगर हम बात करें तो ग्यारह सौ सैंतालीस मेल और चार सौ तैंतीस फीमेल मिला के पंद्रह सौ अस्सी हो जाएंगे। बी सी में ग्यारह सौ उनचास मेल चार पाँच सौ चौरासी फीमेल मिला के सत्रह सौ तैंतीस हो जाएंगे। और वहीं पे ई बी सी की बात करें तो सोलह सौ छप्पन मेल नौ सौ आठ फीमेल मिला के जो है पच्चीस सौ चौंसठ हो जाएंगे। एस सी में पंद्रह चौदह सौ अट्ठावन मेल आठ सौ सड़सठ तिरसठ फीमेल मिला के तेईस सौ इक्कीस हो जाएंगे। उसी प्रकार से एस टी में एक सौ बारह मेल अड़तालीस फीमेल मिला के एक सौ साठ हो जाएंगे। बी सी वुमेन में जो है केवल फीमेल चार सौ इकतालीस इनका सिलेक्शन हुआ है। इसके अलावा फ्रीडम फाइटर में बात करें तो दो सौ इकहत्तर मेल अठारह फीमेल मिला के दो सौ नवासी, यानी कि सब मिला के यहाँ पर देख सकते हैं कि नौ हज़ार नौ सौ चौबीस मेल और पाँच हज़ार तीन सौ सात फीमेल का सिलेक्शन हुआ है और जो है यहाँ पर जो है पंद्रह हज़ार दो सौ इकतीस जो है कुल सिलेक्शन हुआ है, पंद्रह हज़ार दो सौ इकतीस। अब जो है इनका मार्च या अप्रैल में पीईटी जो है इनका किया जाएगा, यानी कि फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट। तो पीईटी के लिए जो है पंद्रह हज़ार दो सौ इकतीस लोग जो है कुल मिलाकर क्वालिफाई किए हैं। अब कितने लोग सेलेक्ट नहीं हुए हैं तो इसका भी डेटा दिया हुआ है। तो कुल मिलाकर जो है बाईस हज़ार अड़तीस मेल में और सात हज़ार दो सौ उनतीस फीमेल में और कुल मिलाकर जो है उनतीस हज़ार चार सौ सड़सठ लोग जो है सेलेक्ट नहीं हुए हैं। उनतीस हज़ार चार सौ सड़सठ लोग जो है सेलेक्ट नहीं हुए हैं, तो यहाँ पर नॉट सेलेक्टेड का डेटा दिया हुआ है। अब सबसे इंपॉर्टेंट आता है कि cut off कितना गया है, तो cut off देखिए कितना गया है। जनरल की बात करें तो जनरल में एक सौ इक्यावन मार्क्स, एक सौ इक्यावन दशमलव छः मार्क गया है मेल की बात करें, और मेल में जो है पचहत्तर दशमलव आठ परसेंट जो है आपका जो है गया है cut off. फीमेल की बात करें तो एक सौ तेईस दशमलव आठ मार्क्स या फिर इकसठ दशमलव नौ परसेंट जो है इनका cut off गया है। ई डब्ल्यू एस की बात करें तो एक सौ बयालीस दशमलव आठ मार्क्स या फिर यहाँ पर परसेंटेज में देखें तो इकहत्तर दशमलव चार परसेंट हो जाएगा। वहीं फीमेल में एक सौ दो नौ मार्क्स या फिर चौवन दशमलव पाँच जो है परसेंटेज में आपका आ जाएगा। बीसी की बात करें तो यहाँ पर आपका बहत्तर दशमलव छः परसेंट गया है और महिलाओं में सत्तावन दशमलव पाँच परसेंट गया है। ईबीसी की बात करें तो यहाँ पर एक सौ इकतालीस नंबर या फिर सत्तर दशमलव सात परसेंट तक गया है और महिलाओं में एक सौ चार दशमलव, एक सौ एक दशमलव चार नंबर या फिर पचास दशमलव सात परसेंट तक यहाँ पर आपका cut off गया है। वहीं एससी की बात करें तो एक सौ बत्तीस दशमलव चार प्रश्न यानी कि मार्क्स या फिर छाछठ दशमलव दो परसेंट, महिलाओं में इक्यासी दशमलव चार मार्क्स या फिर चालीस दशमलव सात परसेंट पे आपका cut off गया है। एसटी की बात करें यहीं पे तो काफ़ी आपका यहाँ पे है एक सौ छत्तीस दशमलव दो मार्क्स या फिर अड़सठ दशमलव एक परसेंट। महिलाओं की बात करें तो एक सौ सात दशमलव चार मार्क्स या फिर तिरपन दशमलव सात परसेंट तक जो है आपका cut off गया है। वहीं पर हम बात करें कि बीसी वुमेन में तो एक सौ नौ मार्क्स गया है या फिर चौवन दशमलव पाँच परसेंट। और एफ एफ डब्ल्यू की बात करें तो फ्रीडम वॉरियर्स वाले हो जाएंगे एक सौ सोलह मार्क्स या फिर अट्ठावन परसेंट, एक सौ महिलाओं में हो जाएगा एक सौ सत्तर दशमलव छः मार्क्स या फिर अट्ठावन दशमलव आठ परसेंट जो है हो जाएगा। आगे क्या लिखा हुआ है कि उल्लेखनीय है कि आयोग के विज्ञापन संख्या एक दो हज़ार सत्रह के अंतर्गत एक महिला अभ्यर्थी जो है खुशबू शर्मा द्वारा माननीय सर्वोच्च न्यायालय में सिविल अपील संख्या छिहत्तर इकसठ बटे दो सौ उन्नीस यानी कि जो एस एल पी सी था संख्या चौदह सौ चौदह चौदह दो सौ पच्चीस बटे दो हज़ार उन्नीस से उद्भूत दायर किया गया था। उक्त याचिका में माननीय सर्वोच्च न्यायालय द्वारा दिनांक सत्ताईस नौ दो हज़ार उन्नीस को पारित आदेश में याचिकाकर्ता खुशबू शर्मा द्वारा अन्य महिला अभ्यर्थियों के लिए शारीरिक जांच मापन परीक्षा आयोजित करने का आदेश दिया गया था। शारीरिक जांच परीक्षण में जो है दो महिला अभ्यर्थी सफल हुई, जिन्हें आयोग के विज्ञापन संख्या एक दो हज़ार उन्नीस में विज्ञापित पुलिस अवर निरीक्षक पद की अत्यंत पिछड़े वर्ग की महिला की रिक्तियों के विरुद्ध जो है समायोजित किया गया है। आगे क्या लिखा हुआ है कि उक्त समायोजन के पश्चात अत्यंत पिछड़ा वर्ग की कोटि में विज्ञापित रिक्तियों की कुल संख्या जो है तीन सौ इकहत्तर एवं अत्यंत पिछड़ा वर्ग की महिला कोटि जो है पैंतीस परसेंट की रिक्तियों यानी कि एक सौ इकतीस की संख्या में दो पद कम हो गए हैं। अर्थात अब अत्यंत पिछड़ा वर्ग की कोटि में कुल रिक्तियों की संख्या जो है तीन सौ उनहत्तर जो है एवं अत्यंत पिछड़े वर्ग की महिला में जो है एक सौ उनतीस जो है सीट रहेगी। तो दो सीट देखिए, पहले तीन सौ इकहत्तर था, इसमें से दो कम होकर तीन सौ उनहत्तर बचा है और इसमें पहले एक सौ इकतीस थे, इसमें एक सौ उनतीस जो है बचा है, तो इसमें दो सीट कम हो गई है। सहायक अधीक्षक कारा भूतपूर्व सैनिक की कोटि में चार सौ तिरपन अभ्यर्थियों का चयन किया गया है। अगले चरण में इनके अभिलेखों का सत्यापन किया जाएगा, यानी कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया जाएगा, जिसके लिए इन्हें अलग से सूचना भेजी जाएगी। मुख्य परीक्षा में चयनित अन्य कोटि के अभ्यर्थियों यानी कि जो कि पंद्रह हज़ार दो सौ इकतीस लोग सफल हुए हैं इसमें, को शारीरिक दक्षता परीक्षा यानी कि पीईटी में सम्मिलित होना अनिवार्य होगा। पीईटी की तिथि मार्च अप्रैल 2021 में संभावित है, जिनके लिए प्रत्येक चयनित अभ्यर्थी को प्रवेश पत्र, ईमेल एवं एसएमएस के माध्यम से निर्देश एवं सूचना भेजी जाएगी। विस्तृत परीक्षाफल आयोग की वेबसाइट पर उपलब्ध है, लेकिन देखिए अभी अपलोड नहीं हो पाया, लेकिन जल्द ही जो है आपका अपलोड हो जाएगा। नीचे लिखा कि विशेष कार्य पदाधिकारी बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग पटना। तो देखिए इस वीडियो में इतनी जानकारी थी, cut off वगैरह आपका पूरा जारी कर दिया गया। अगर आपने cut off मिलाया होगा, अपना नंबर गिना होगा तो आप मिला सकते हैं। इसके अलावा जल्द ही ऑफिशियल वेबसाइट पर जो है आपका रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। जैसे ही रिजल्ट आता है आपको जरूर सूचित कर दिया जाएगा, इसलिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। जैसे ही ऑफिशियल वेबसाइट पर रिजल्ट आता है हम आपको दोस्तों तुरंत सूचना देंगे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।